नमस्कार दोस्तों, welcome to mechanical guide. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं applied mathematics third की, और जो आपकी क्लास होने वाली है वो आपकी क्लास जो है वो सेकंड क्लास है। इससे पहले मैं applied mathematics की एक क्लास ले चुका हूँ, तो उस वीडियो को अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा जाकर, क्योंकि उसमें मैंने आप लोगों को जो बेसिक कॉन्सेप्ट थे वो हमने बता दिए और जो उसकी कुछ डिफिनीशंस थी वो बताए हैं, क्योंकि जो उसकी जो डिफिनीशंस हैं वो एग्जाम पर कई बार पूछी जा चुकी हैं, तो उस वीडियो को देख लीजिएगा ज़रूर। तो आज के वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आव्यूह को क्या करेंगे हम लोग, जोड़ना सीखेंगे आज, घटाना करना सीखेंगे आव्यूह के, और गुणा करना और भाग करना, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब आपको आव्यूह को जोड़ना, घटाना और गुणा करना और भाग करना आ जाएगा तभी आपको आगे के जो सवाल हैं वो आने वाले हैं। तो वीडियो को फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पर नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि ऐसे ही आने वाली जो वीडियो की नोटिफिकेशन वो सबसे पहले आपको मिले। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन ले लेते हैं। ए बराबर वन टू टू माइनस का वन, नहीं अभी इसको प्लस ही रखते हैं क्योंकि अभी आप लोग सिंपल से सीख रहे हैं बिल्कुल से, तो उसको देख लेते हैं। वन ज़ीरो टू वन, तो इसको करना क्या है आपको, इसका आपको जोड़ना है, ए प्लस बी आपको इसका निकालना है। तो आप इसको कैसे निकालेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, इसका आपको ए प्लस बी निकालना है। तो सबसे पहले आप करेंगे क्या, यहाँ पर लिखेंगे ए प्लस बी बराबर जो आपका आव्यूह है उसको लिख देंगे ए वाला वन टू टू वन, बीच में प्लस का निशान लगाएंगे। फिर सेकंड वाला जो आपका आव्यूह वो लिख देंगे वन जीरो टू वन। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको समझ में आया होगा। अब आपको आगे क्या करना है, आपको पता होगा ये ये क्या होता है, ये ए वन वन होता है, ये ए वन टू होता है, ये ए टू वन होता है, ये ए टू टू होता है, इसी तरह ये भी होता है। तो जो आव्यूह के जो टर्म्स हैं अवयव, वो एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं। कौन सा किसके साथ जुड़ेगा, आपका जो ये वाला अवयव है हमेशा इस अवयव के साथ ही जुड़ेगा, और जो आपका ये वाला अवयव है वो हमेशा इस अवयव के साथ जुड़ेगा, और जो आपका ये वाला अवयव है वो हमेशा इस अवयव के साथ जुड़ेगा, और जो आपका ये वाला है वो हमेशा इसके साथ जुड़ेगा। तो ऐसे ही आपका जो आव्यूह का जोड़ना होता है इसी तरह से होता है। तो इसको देखिए लिखते हैं, वन में इस वन को जब जोड़ेंगे तो कितना आएगा, वन प्लस वन ये हो गया। जब टू को जीरो में जोड़ेंगे तो क्या आएगा, टू प्लस जीरो, और जब इस टू को जोड़ेंगे इस टू से तो कितना आएगा, टू प्लस टू, और जब इस वन को इस वन से जोड़ेंगे तो कितना आएगा, वन प्लस वन।
अब इसको आगे सॉल्व कर लेंगे। इक्वल वन वन ये हो जाएगा टू आपका, ये भी टू हो जाएगा, ये आपका फोर हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो आपने आव्यूह का जो जोड़ना था वो आपने सीखा, आव्यूह कितना आपको समझ में आया होगा। तो आव्यूह का जो जोड़ने वाला सवाल है वो एक और ले लेते हैं। ये अभी हमने कौन सा लिया था, ये आपका जो आव्यूह का था ये टू बाई टू का था। अब एक हम थ्री बाई थ्री का लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो थ्री बाई थ्री का एक आव्यूह का लेते हैं जिसको हम जोड़ेंगे। ए बराबर चार पाँच छः पाँच चार पाँच और ये छः पाँच चार। आपका आव्यूह ए बराबर एक ये दिया गया हुआ है, एक ये बी बराबर एक आव्यूह आपको दिया गया है, दो तीन चार तीन दो तीन चार तीन दो। तो आपका ये आव्यूह लिख चुका है। अब इसको करना क्या है, आपको इसका ए प्लस बी निकालना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने टू बाई टू का बताया था। अब ये आपका जो आव्यूह हम बता रहे हैं ये आपका थ्री क्रॉस थ्री का है। इसे आप कैसे अब सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जैसा हमने बताया आप इसको लिख लेंगे ए प्लस बी बराबर जो आपका ए वाला आव्यूह है उसके लिख लेंगे four five six five four five six five four. अब इसी तरह जो आपका बी वाला आव्यूह है बीच में प्लस का निशान लगाकर बी वाला आव्यूह आप लिख लेंगे two three four three two three और नेक्स्ट वाला जो है आपका फोर थ्री टू इसे लिख लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपने कर लिया, इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको जोड़ना हमने कैसे बताया था, आपका जो ये वाला टर्म है ये हमेशा इससे जुड़ेगा और जो आपका ये वाला टर्म है हमेशा इससे जुड़ेगा, आपका जो ये वाला टर्म है इससे जुड़ेगा, जो आपका ये वाला टर्म है हमेशा इससे जुड़ेगा, ये वाला आपका जो टर्म है इससे जुड़ेगा और जो आपका ये वाला टर्म है वो इससे जुड़ेगा। इसी तरह ये वाले इससे और ये वाला इससे और ये वाला इससे। तो इसको फटाफट से जोड़ लेते हैं। तो क्या आएगा आपका बराबर, इस चार को जब इस दो के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, छः आएगा आपका। इस जब पाँच को इस तीन के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा आपका, आठ आने वाला है। जब इस छः को इस चार के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा आपका, दस आएगा। अब जब इस पाँच को इस तीन के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, एट आएगा। जब इस चार को इस टू के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स आपका, सिक्स आएगा। जब इस फाइव को इस थ्री के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एट आएगा। अब इस सिक्स को जब इस फोर के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, टेन आएगा।
अगर जब इस फाइव को इस थ्री के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एट आएगा। और जब इस फोर को इस टू के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, सिक्स आएगा। तो कॉपी और पेन लेकर आप लोग भी बैठ जाइए और फटाफट से इन क्वेश्चन को जैसे मैं सॉल्व करता जा रहा हूँ आप लोग भी साथ में सॉल्व करते जाइए, तो आपकी भी प्रैक्टिस होती जाएगी और आपको क्वेश्चन जो है आते जाएंगे। क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपसे बोर्ड एग्जाम पर पूछे जाते हैं। मैं इसका जो बोर्ड एग्जाम का जो सेट पेपर आता है मैं लास्ट में आपको वो भी सॉल्व कराऊंगा और मैं एक एक क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा कि जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं वो सारे क्वेश्चन आते हैं। तो आपने आव्यूह का जो जोड़ना था वो अभी आपने सीखा है। एक एक और आव्यूह का जो जोड़ना है वो सीख लेते हैं, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं आव्यूह के जोड़ने पर। तो आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बराबर वन टू टू, ये माइनस वन है यहाँ पर, इसमें भी आपको जोड़ना ही है लेकिन बीच में माइनस लगा हुआ है। बी बराबर आपका क्या है, वन ज़ीरो टू वन। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका क्वेश्चन, आपको करना क्या है, इसको ए प्लस बी करना है। ये आपका आव्यूह कैसा है, टू बाई टू का है इसका जो क्रम है। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको समझ में आया होगा। अब इसको हमें जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे, सबसे पहले हमने आपको क्या बताया था, आपको लिखना है ए प्लस बी बराबर जो आपका आव्यूह दिया है वो आपको लिखना है वन टू टू माइनस का वन। ठीक है, फिर बीच में प्लस का निशान लगाना है आपको, फिर से इसको जोड़ना है वन ज़ीरो टू वन, इतना आपको लिख लेना है। अब इसके बाद आपको इसको आगे सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे मैंने बताया था आपका जो टर्म होता है, अवयव जो होते हैं एक दूसरे से, ये वाला अवयव इसके साथ जुड़ेगा, जो ये वाला अवयव है वो इसके साथ जुड़ेगा, और ये वाला अवयव है जो इसके साथ जुड़ेगा, ये वाला अवयव इसके साथ जुड़ेगा। ये हमेशा ही ऐसे जुड़ते हैं। कोई भी आपका जो क्वेश्चन है अवयव का अगर जोड़ का है तो वो ऐसे ही जुड़ेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, तो इतना आपको समझ में आया होगा। अब फटाफट से इसको जोड़ लेते हैं। जब इस वन को इस वन के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, वन प्लस वन। अब जब इस टू को इस जीरो के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, टू प्लस जीरो। अब जब इस टू को इस टू के साथ जोड़ेंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, टू प्लस टू। अब ये माइनस का वन है और ये प्लस का वन है, तो इन दोनों को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर ये माइनस का वन हो गया और जो आपका ये प्लस का वन हो गया। इस क्वेश्चन को मैंने इस वजह से बताया क्योंकि माइनस यहाँ पर लगा हुआ है। कई बार ऐसे क्वेश्चन भी बोर्ड एग्जाम पर पूछे जाते हैं एक नंबर पर, और यही क्वेश्चन हो सकते हैं आपसे। तो क्या होगा, आपका जो ये वाला है ए प्लस बी आपका क्या आने वाला है, ए प्लस बी बराबर ये आपका आ जाएगा वन वन, ये हो जाएगा आपका टू, ये भी हो जाएगा टू, यहाँ पर क्या होगा फ्रेंड्स, ये टू होगा और ये क्या हो जाएगा आपका, ये फोर हो जाएगा। ये माइनस का वन और ये प्लस का वन क्या हो जाएगा, आपस में कट जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा जीरो। तो आपने आव्यूह का जो जोड़ था वो पूरी तरह से अब आपको आ गया है, आपने वो सीख लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम लोग क्या करते हैं, आव्यूह को जो घटाना होते हैं उनको सीखते हैं, आव्यूह को आपस में घटाया कैसे जाता है। ठीक है, तो उसको देख लेते हैं सबसे पहले। तो कौन सा आप लोग करना चाहेंगे, टू क्रॉस टू का करेंगे या फिर थ्री क्रॉस थ्री का करना चाहेंगे? तो बेस टू क्रॉस टू का ही लेते हैं। जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है उसे देख लेते हैं। ए बराबर one two three four, B बराबर थ्री सेवन फोर एट। ये आपको जो आव्यूह दिए गए इसमें आपको करना क्या है, इसमें आपको ए माइनस बी करना है, इसको घटाना है आपको। ठीक है, तो इसको आप कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको लिखना है यहाँ पर ए माइनस बी बराबर वन टू थ्री फोर जैसा लिखा हुआ था। बीच में फिर माइनस का चिन्ह लगाएंगे जैसे प्लस वाले में करते थे। फिर यहाँ पर क्या लिखेंगे, थ्री सेवन फोर ये और ये एट। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको समझ में आया होगा। अब इसे देखिए आगे कैसे सॉल्व करेंगे। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आव्यूह को घटा रहे हैं, तो इसे आगे सॉल्व करेंगे। अब देखिए ये वाला टर्म इससे इसके साथ जाएगा, तो यहाँ पर ये माइनस है तो ये जब माइनस अंदर जाएगा, चलिए एक स्टेप और कर लेते हैं तो आपको ज़्यादा समझ में आने वाला है। वन टू थ्री फोर, अब जब इस वाले माइनस को हम इसके पूरे में अंदर भेज देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, माइनस का थ्री हो जाएगा, ये माइनस का सेवन हो जाएगा और ये माइनस का फोर हो जाएगा, ये माइनस का एट हो जाएगा। ये आपकी सुविधा के लिए मैंने इतना कर दिया है, वरना यहाँ पर आप डायरेक्ट भी कर सकते थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो क्या है आपका, जब इस वन को इस थ्री के साथ घटाएंगे तो कितना आएगा, माइनस का टू आएगा, क्योंकि ये प्लस का है और ये माइनस का है, तो जो बड़ा होता है उसी का चिन्ह लिया जाता है, तो यहाँ पर माइनस का टू आ जाएगा। अब जब इस टू को इस सेवन के साथ घटाएंगे तो कितना आएगा, ये माइनस का फाइव आएगा। अब इस थ्री को माइनस के फोर से घटाएंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, माइनस का वन आएगा। और जब इस फोर को इस माइनस के एट से घटाएंगे तो कितना आएगा, माइनस का फोर आएगा। तो यही इसका आपका जो आंसर था। इसमें आप क्या कर सकते हैं, आप माइनस में कॉमन भी ले सकते हैं। बाकी आप अगर यहाँ पर भी छोड़ते हैं तो आपको जो इसके नंबर है वो पूरे मिलने वाले हैं। तो आपने ये आव्यूह का जो घटाना था वो भी देखा, ये आपका टू क्रॉस टू का था। अब एक हम थ्री क्रॉस थ्री का आव्यूह का जो घटाना होता है उसे देख लेते हैं फ्रेंड्स। फिर उसके बाद आव्यूह का जो गुणा होता है वो देखेंगे, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और भाग भी देखेंगे आव्यूह का।
तो क्वेश्चन को लिख लेते हैं। ए बराबर, अब हम थ्री क्रॉस थ्री का आव्यूह लेंगे फ्रेंड्स। अभी हमने टू क्रॉस टू का आपको आव्यूह को बता दिया है। Four five six five four five six five four. Friends अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही आने वाले जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको लगातार मिलती रहे। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। वहाँ पर आपको अप्लाइड मैथमेटिक्स जो है आपकी उसकी पूरी बुक की पीडीएफ डाल दी गई है, वहाँ से आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। और व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हैं, इसमें आपकी हेल्प हो सकेगी। तो आपका ये क्वेश्चन है, आपको इसमें करना क्या है, अब आपको इसका ए माइनस बी आपको निकालना है फ्रेंड्स, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखते हैं। आपको इसका ए माइनस बी जब निकालेंगे, जैसा हमने आपको बताया था टर्म वाइज हम सीधे घटा देंगे। तो पहले यहाँ पर लिख लेते हैं A minus B four five six five four five six five four. तो फ्रेंड्स राइटिंग पर मत जाइएगा मेरी, क्योंकि राइटिंग मेरी थोड़ी सी बहुत अच्छी नहीं है, अब सही भी नहीं हो सकती है, क्या बोले इसमें हम। Three two three four three two, ठीक है, इतना हो गया, हमने ये लिख लिया। ये हमारा थ्री क्रॉस थ्री का आव्यूह है दोनों, ठीक है। अब इसे हम घटाएंगे कैसे, जैसे हमने बताया था इस वाले टर्म को इसके साथ, इस वाले टर्म को इसके साथ, अब इस वाले टर्म को इसके साथ, और इस वाले टर्म को इसके साथ, इस वाले टर्म को इसके साथ, इस वाले टर्म को इसके साथ। पूरा कॉन्सेप्ट आपका वही रहेगा जोड़ने और घटाने पर आव्यूह का, बस जो चिन्ह का फर्क है वही रहेगा। जोड़ने पर प्लस लगेगा, घटाने पर माइनस लगेगा, बाकी जो इसका कॉन्सेप्ट है पूरा वही रहता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसको घटा लेते हैं। ए माइनस बी इसका हमें निकालना है, तो क्या करते हैं देखिएगा, फोर को टू में घटाएंगे तो क्या आएगा, फोर माइनस का टू। फाइव में थ्री घटाएंगे तो क्या आएगा, फाइव माइनस का थ्री, क्योंकि यहाँ पर माइनस का चिन्ह है और हम घटा रहे हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा सिक्स, ये माइनस का फोर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये फाइव माइनस का थ्री, ये फोर और ये माइनस का टू, फाइव फाइव लिख देंगे, माइनस का चिन्ह है तो माइनस लगा देंगे, और यहाँ पर क्या है थ्री है तो थ्री लिख देंगे। देखिए कितना सिंपल है। सिक्स है यहाँ पर तो सिक्स लिख देंगे, यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस लगा देंगे, और ये फोर है तो फोर लिख देंगे। यहाँ पर फिर लिखेंगे फाइव, माइनस का चिन्ह है बीच में तो माइनस लगाया, और ये थ्री।
यहाँ पर ये क्या है, फोर है तो फोर लिख देंगे, बीच में माइनस का चिन्ह माइनस लगाया, और ये क्या है, टू है तो टू लिख देंगे। फ्रेंड्स कुछ स्टूडेंट बोल रहे थे मैथमेटिक्स अप्लाइड थर्ड जो है वो काफ़ी टफ है, तो यार ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं आपको जैसे बता रहा हूँ बस आप डेली का डेली पढ़ते जाइए, पूरी क्लास लेते जाइए। मैं आपको गारंटी के साथ बोल रहा हूँ चालीस प्लस नंबर आपके ले आप लेकर आने वाले हैं, क्योंकि मैं लास्ट में जो सेट पेपर सॉल्व कराऊंगा ना, क्योंकि पूरा पेपर उन्हीं से फंसेगा आपका। सेट पेपर मैं आपको लास्ट में पूरा पूरा सॉल्व करा दूंगा, तो पहले आप इसको पढ़िए, बाद में उनको भी करा देंगे सॉल्व। ठीक है फ्रेंड्स, तो जब इसको इसमें घटाएंगे तो कितना आएगा, टू आएगा प्लस का, इसमें इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, टू आएगा, इसको इसमें घटाएंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, टू आएगा। फाइव में थ्री को थ्री जाएगा तो कितना आएगा, टू आएगा। फोर में टू जाएगा तो कितना आएगा, टू आएगा। फाइव में थ्री जाएगा तो कितना आएगा, टू आएगा। और फिर जब ये सिक्स में माइनस का फोर जाएगा तो कितना आएगा फ्रेंड्स, टू आएगा। फाइव में थ्री जाएगा तो कितना आएगा फ्रेंड्स, टू आएगा। फोर में माइनस का टू जाएगा तो कितना आएगा फ्रेंड्स, टू आएगा। तो देखिए सब में पूरा टू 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 हो गया है। तो आपका था ये थ्री क्रॉस थ्री का आव्यूह का था जिसको हमने घटाया। तो फ्रेंड्स कैसा लग रहा है आपको, अच्छा लग रहा होगा पढ़ के तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा यार, कमेंट भी कीजिएगा, थोड़ा सा हम लोग मोटिवेट भी होते हैं। और अगर आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करें ना तो मैं आप लोगों के कुछ नेक्स्ट सब्जेक्ट्स हैं जो उनकी भी क्लास लाने के लिए सोच रहा हूँ। आप लोग बस सपोर्ट नहीं करना है तो थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, तो आपकी जो और भी सब्जेक्ट की जो क्लास है वो मैं आपको लाने के लिए सोच रहा हूँ, तो मैं थोड़ा सा जल्दी करूँगा उस पर। तो फटाफट से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए, ठीक है। तो आपने आव्यूह का जो जोड़ना था और घटाना था वो दोनों ही सीख लिया है। तो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं आव्यूह का जो घटाना का है, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन और देखते हैं घटाने का जो है आपका, ए बराबर one two three zero one four, B बराबर टू थ्री जीरो माइनस का वन टू फाइव। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका जो क्वेश्चन लिखा हुआ था। अब इसमें हमें करना है क्या, हमको इसको ए माइनस बी निकालना है। तो कमेंट पर ये बताना मत भूलिएगा ये इसका जो आव्यूह का जो ये किस उसका होगा, कितने बाई कितने का ये आव्यूह होगा, तो इसको फटाफट से कमेंट पर ज़रूर बताइएगा। तो इसको अब सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, ए माइनस बी बराबर one two three zero one four. ठीक है फ्रेंड्स, इतना लिख दिया। बीच में फिर माइनस का निशान लगाएंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, टू थ्री ज़ीरो माइनस का वन टू फाइव, इतना हो गया। अब उसके बाद इसको आपस में घटा लेंगे, ए माइनस बी बराबर हमें निकालना है, इसको इसके साथ घटाएंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, माइनस का वन आएगा, क्योंकि ये टू जो है माइनस का है और ये प्लस का वन है, तो बड़ा वाला का चिन्ह लिया जाता है। अब इस टू से इसको जब घटाएंगे तो कितना आएगा, माइनस का ये भी वन आएगा। अब जब इसमें थ्री से जीरो को घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, थ्री आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसी तरह इसको इसमें घटाएंगे, इस जीरो को माइनस का वन ये है और यहाँ पर माइनस लगा तो माइनस माइनस से क्या हो जाएगा, प्लस, तो आपका ये प्लस का वन हो जाएगा। और जब इस वन से इस माइनस का टू को घटाएंगे तो कितना आएगा, माइनस का वन आएगा आपका। ठीक है फ्रेंड्स, इतना हो गया। जब इस फोर से ये आपका फोर प्लस का है और ये माइनस का फाइव है, क्योंकि फाइव ये है और ये माइनस लगा हुआ है, तो ये माइनस का फाइव होगा। जब इसको घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, ये माइनस का वन आ गया। तो फ्रेंड्स ये था आपका घटाने का एक और सवाल था, जो कि आपको I hope इतना समझ में आ गया होगा। आव्यूह का जो जोड़ना था और घटाना था वो आपको क्लियरली आ चुका होगा। तो हम लोग बात करते हैं आव्यूह का जो गुणा होता है वो कैसे करते हैं। सीधे से छोटे से स्टार्ट करेंगे, टू बाई टू का जो आव्यूह का होता है उसको लेंगे, तो वीडियो को देखते रहिए। तो आव्यूह का जो गुणा है उसे देख लेते हैं। तो गुणे से, हाँ, जो आव्यूह का गुणा है उसे देख लेते हैं। सबसे पहले सबसे सिंपल सा एक क्वेश्चन लिख रहा हूँ, आव्यूह का जो गुणे का है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। अगर आपको नहीं भी आता है ना, इतना मैंने अभी आपको बता दिया तो भी आप ये कर लेंगे। ये बोर्ड एग्जाम पर क्वेश्चन एक बार पूछा भी जा चुका है एक नंबर पर, तो आप देख सकते हैं कितना इजी क्वेश्चन है और पूछा गया है। ऐसे ही इजी इजी क्वेश्चन आपसे आव्यूह से बनते हैं, तो आव्यूह को अच्छे से पढ़िए। पंद्रह नंबर का सवाल है यार, पंद्रह नंबर आपको जो है ना, जिन स्टूडेंट को मैथ बहुत ज़्यादा टफ लगती है सिर्फ वो आव्यूह अच्छे से पढ़ लें तो उनके पासिंग मार्किंग तो आ ही जाएंगे ना, पंद्रह नंबर इसी से आ जाएंगे आपके। और बाकी थोड़ा सा उधर पढ़ लीजिएगा। आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया हुआ है, बोला गया है आपको ए बराबर एक आव्यूह दिया गया तो थ्री ए का मान क्या होगा। तो सीधी सी बात है, इसे सब जब हम सॉल्व करेंगे तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, थ्री ए बराबर, तो जो आपका आव्यूह है यहाँ पर ये थ्री लिख दिया, ए की वैल्यू क्या है आपका ये वाला आव्यूह है पूरा, तो इसको लिख दिया टू थ्री माइनस का वन सिक्स टू जीरो और ये हो जाएगा थ्री फोर सिक्स। ठीक है फ्रेंड्स, सीधा सा करना क्या था आपको, थ्री ए की वैल्यू निकालनी, तो आपकी ए की वैल्यू आपको दी गई है तो इसमें थ्री का गुणा करा देना है और आपकी जो वैल्यू है वो निकल कर आ जाएगी। तो ये तो सिंपल सा था गुणा का। कैसे करेंगे, अब इसमें देखिए थ्री का जब इसमें गुणा कराएंगे तो कितना आएगा, थ्री का इसमें गुणा होगा तो कितना होगा, ये ये सिक्स हो जाएगा। जब इसमें थ्री का इस वाले थ्री में गुणा होगा तो ये कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। जब इस थ्री का गुणा इसमें होगा तो कितना होगा, ये माइनस का थ्री हो जाएगा। और जब इस थ्री का इसमें गुणा होगा तो ये कितना होगा, ये अठारह हो जाएगा। और जब इस थ्री का इस टू में गुणा होगा तो कितना होगा, ये ये सिक्स हो जाएगा और ये शून्य हो जाएगा। किसी भी संख्या का जब जीरो से गुणा कर जीरो में गुणा करेंगे तो क्या आता है, शून्य आता है। तो अब इसी तरह इस थ्री का इस थ्री में गुणा होगा तो कितना होगा फ्रेंड्स, नाइन आ जाएगा। अब इस थ्री का इसमें जब गुणा करेंगे तो कितना आएगा आपका, जो बारह आ जाएगा। और इसी तरह जब इस थ्री का इसमें गुणा करेंगे तो आपका क्या आएगा, ये अठारह आ जाएगा। तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन था आपका जो गुणे का था। अब थोड़ा सा इससे टफ वाला क्वेश्चन आने वाला है। ये बेसिकली एक नंबर पर पूछा गया है एक बार क्वेश्चन। तो एक नंबर पर अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप कर लेंगे, I hope आपका एक नंबर पक्का हो गया यहाँ से। तो अब बात करते हैं जो आव्यूह के मेन गुणे के सवाल होते हैं उनकी बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखते रहिए वीडियो को। जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है उसे देख लेते हैं। ए बराबर वन टू थ्री फोर। और लास्ट में मैं एक आपको बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन बताने वाला हूं जिसको पेपर पर कई बार पूछा जा चुका है दो नंबर पर। तो आप समझ सकते हैं कितने इंपॉर्टेंट है आपके इस चैप्टर्स। ये आपका क्वेश्चन लिख दिया गया है यहाँ पर। तो इसको आपको करना क्या है, आपको इसका आपको आव्यूह का गुणा करना है, आपको ए डॉट बी निकालना है, ये आपको निकालना है। तो सबसे पहले आप करेंगे क्या, ए बी बराबर, यहाँ पर आप आव्यूह लिख देंगे वन टू थ्री फोर, जैसे हम लोग प्लस और माइनस वाले में करते हैं। तो यहाँ पर आप क्रॉस का निशान लगा सकते हैं अगर लगाना है तो, नहीं लगाना तो मत लगाइए, सीधे से आव्यूह लिखिए। दूसरा वाला जो आपका दिया गया हुआ फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है फ्रेंड्स, इतना हो गया। अब देखिए इसको करेंगे कैसे, इक्वल का निशान लगाएंगे सबसे पहले। देखिए यहाँ ये वाला क्या होता है, ये आपकी पंक्तियाँ होती हैं, ये पंक्तियाँ होती हैं, और ये क्या होते हैं, स्तंभ होते हैं, जो खड़े होते हैं ये स्तंभ होते हैं और ये पंक्तियाँ होती हैं, ठीक है। इतना आपको आयोग समझ में आया होगा, बहुत अच्छे से समझिएगा, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा आपको समझाने की अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर जो ये वन ये वाली हम पंक्ति उठाएंगे और यहाँ पर जितने भी स्तंभ हैं आपको दिख रहे हैं सबसे इसका मल्टीप्लाई कराएंगे। तो कैसे कराएंगे वो देखते जाइए। सीधा सा इसका एक फंडा, यहाँ से एक पंक्ति उठाइए, जितने भी आपको स्तंभ दिख रहे हैं उनको गिरा दीजिए, मतलब कि इसको सबसे साथ भिड़ा दीजिए, ये मेरा फंडा है। तो इसे कैसे सॉल्व करते हैं देखिए, इस वन का जब इस फाइव के साथ गुणा कराएंगे तो कितना आएगा, वन गुणे फाइव। अब बीच में क्या आएगा, प्लस का निशान लगाएंगे, कोई निशान नहीं है तो प्लस का निशान लगाएंगे। इस वन का गुणा इस फाइव से हुआ, अब इस टू का गुणा किससे होगा, सेवन से होगा, तो कितना आएगा फ्रेंड्स, टू इंटू सेवन, ठीक है। हमने एक पंक्ति यहाँ से उठाई और एक स्तंभ में तो हमने गुणा करा दिया। अभी हमें इसी पंक्ति को उठा लिए रहना है, अब इस स्तंभ से भी गुणा कराना है। हमने बताया ना आपको इधर से एक पंक्ति उठा उठानी है और जितने स्तंभ दिख रहे हैं आपको सबके साथ गुणा कराना है आपको, ठीक है। तो अब इसी पंक्ति से हम फिर से इसके साथ गुणा कराएंगे तो क्या होगा, सिक्स इंटू वन, वन का गुणा कराएंगे सिक्स में तो सिक्स इंटू वन, बीच में प्लस का निशान लगाएंगे। फिर इस टू का इस एट से गुणा कराएंगे तो क्या आएगा, एट इंटू टू। ठीक है फ्रेंड्स, अब एक पंक्ति हमने यहाँ से उठा ली थी और जितने भी स्तंभ थे हमने सबसे गुणा करा लिया। अब यहाँ से हमारी बस्ती कौन सी, दूसरी पंक्ति उठाएंगे। अब फिर से दूसरी पंक्ति उठाएंगे, जितने स्तंभ हैं सबसे गुणा करा देंगे। इस वाली पंक्ति को उठाएंगे, इससे गुणा कराएंगे, फिर से इससे गुणा कराएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस पंक्ति को जब उठाएंगे तो थ्री गुणे फाइव, थ्री गुणे फाइव, फोर गुणे बीच में प्लस का निशान लगाएंगे, फोर गुणे सेवन। अब फिर से इसी पंक्ति से अभी एक स्तंभ आपका ये बचा हुआ है, इससे कराएंगे थ्री गुणे सिक्स प्लस फोर गुणे एट। अगर फ्रेंड्स आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप हमें कमेंट्स पर बता सकते हैं, मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करने की इसको पूरी कोशिश करूंगा आपके लिए। ठीक है, तो इतना हो गया, अब इसको सॉल्व कर लेंगे। यही आव्यूह का जो है गुणन है, तो इसको अगर आप अच्छे से सीखेंगे आगे क्वेश्चन आपको तभी आने वाले हैं। इसको अब आगे सॉल्व कर लेंगे। फाइव का गुणा वन में कराएंगे तो क्या आएगा, फाइव प्लस, और इसका सात का गुणा दो में कराएंगे तो कितना आएगा आपका, चौदह आएगा। और ये सिक्स का गुणा वन में जब कराएंगे तो कितना आएगा, सिक्स प्लस ये हो जाएगा आपका सोलह हो जाएगा। और ये फाइव का गुणा जब थ्री में कराएंगे तो कितना आएगा आपका, ये पंद्रह आ जाएगा। और ये प्लस जब सात का गुणा इसमें कराएंगे चार में तो कितना आएगा आपका, ट्वेंटी एट आ जाएगा। जब इसका करेंगे छः का गुणा तीन में कराएंगे तो कितना आएगा आपका, अठारह आ जाएगा। प्लस ये कितना हो जाएगा आपका, ये ये आपका थर्टी टू हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इतना हो गया। अब इसको जोड़ लेंगे और आपका जो आव्यूह का जो गुणन है वो इसका जो फाइनल आंसर हो जाएगा वही। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको जब जोड़ेंगे तो कितना होगा, ये चौदह और पाँच कितना होता है, उन्नीस होता है। और ये सोलह और ये छः कितना होगा आपका, बाईस हो जाएगा। अट्ठाईस और पंद्रह आपका कितना होता है, ये आपका तैंतालीस होगा। बत्तीस और अठारह आपका कितना होगा, ये सीधे सीधे पचास हो जाएगा। तो ये था आपका आव्यूह का जो गुणन था। ये अभी आपने आव्यूह को जोड़ना सीख लिया, घटाना सीख लिया और आव्यूह का गुणन का एक सवाल सीख लिया। और आपका जो हमने अभी आपको बताया ये टू क्रॉस टू का आव्यूह का था। अभी हम इसको थ्री क्रॉस थ्री का भी आव्यूह का ले सकते हैं। तो थ्री क्रॉस थ्री का भी एक लेकर सॉल्व करके देख लेते हैं, अगर होता है तो हो जाएगा, होगा क्यों नहीं। तो उसे देख लेते हैं थ्री क्रॉस थ्री वाले को एक ठो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आव्यूह का जो गुणनफल का है उसे थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। ए बराबर टू थ्री वन फोर, थोड़ा सा टफ भी हो सकता है आप लोगों के लिए फ्रेंड्स, बट आप अगर इसको सम, अच्छे से समझेंगे तो आपको बहुत आसानी से आने वाला है। ठीक है, और जो यहाँ पर बी दिया गया हुआ है वो क्या दिया गया है उसे देख लेते हैं।
फाइव सेवन सिक्स माइनस का वन और ये टू टू। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका क्वेश्चन है। आपको इसमें करना क्या है, इसमें आपको ए बी का मान निकालना है, मतलब कीजिए ए क्रॉस बी। अब इसे आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर आप ये देखिए, यहाँ पर एक पंक्ति दो पंक्तियाँ हैं, पंक्ति दो हैं और स्तंभ आपके यहाँ पर कितने हैं, एक स्तंभ दो स्तंभ, और इधर स्तंभ कितने हैं, एक स्तंभ दो स्तंभ तीन स्तंभ चार स्तंभ इधर हैं। तो देखिए आसानी से सॉल्व हो जाएगा, कोई परेशानी की कोई बात नहीं है। तो सीधी सी बात है, क्या करेंगे, ए बी बराबर, हमने आपको इतना क्या फंडा बताया था, एक पंक्ति आप यहाँ से उठाएंगे और जितने भी आपको स्तंभ दिख रहे होंगे सबसे आपको मल्टीप्लाई इसका कराना होगा। तो सबसे पहले एक पंक्ति यहाँ से ये वाली ऊपर वाली जो पंक्ति इसको उठाएंगे, इससे मल्टीप्लाई कराएंगे, तो आपका क्या आएगा, टू गुणे ये माइनस का थ्री, इसको उठाया इसके साथ होगा, ठीक है। उसके बाद बीच में प्लस का निशान लगेगा, फिर यहाँ पर थ्री गुणे फाइव, ठीक है फ्रेंड्स, और फिर इस वन का इस सिक्स के साथ, वन इंटू सिक्स, इस फोर का इस टू के साथ। थोड़ा सा ये बड़ा हो जाएगा क्वेश्चन यार, बट आप जब बड़े क्वेश्चन करेंगे तभी आपको अच्छे से समझ में आने वाला है। तो हमने एक पंक्ति उठाई थी एक स्तंभ से, तो आपका इसका मल्टीप्लाई पूरा हो गया। अभी इसी पंक्ति से जो आपका ये दूसरा स्तंभ बचा हुआ है इससे भी तो हमें अभी इसको मल्टीप्लाई कराना है। तो इस टू का जब इस वन से गुणा कराएंगे तो कितना होगा, टू इंटू वन, बीच में प्लस का निशान लगेगा। फिर इस थ्री से इस सेवन का होगा थ्री इंटू सेवन प्लस, फिर इस वन का इस माइनस के वन से होगा, तो ये प्लस का वन था, ये माइनस का वन लिख दिया हमने। अब फिर यहाँ पर बचा क्या, फोर, इस फोर का टू से होगा, यहाँ पर प्लस का निशान लगेगा, फोर इंटू टू। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने एक पंक्ति उठाई और दोनों स्तंभ से इसका मल्टीप्लाई करा दिया। अभी हम सेकंड वाली आपकी पंक्ति जो ये दी हुई है इसको उठाएंगे और फिर इन दोनों स्तंभों से मल्टीप्लाई आपका कराएंगे। तो देखिएगा माइनस का वन माइनस का थ्री, तो माइनस का वन इंटू माइनस का थ्री, बीच में क्या लगेगा, प्लस का निशान लगेगा। जब इस जीरो से इस फाइव का गुणा कराएंगे तो कितना आएगा, जीरो इंटू फाइव आएगा फ्रेंड्स। जब इस थ्री का इस सिक्स से गुणा कराएंगे, बीच में प्लस थ्री इंटू सिक्स आ जाएगा। और जब इस फाइव का इस टू से गुणा कराएंगे तो क्या आएगा, प्लस फाइव इंटू टू। ठीक है, इतना आपको समझ में आया होगा। अभी हमने जो पंक्ति उठाई थी सेकेंड वाली, उससे एक ही स्तंभ से तो मल्टीप्लाई कराया, अभी आपका जो सेकेंड स्तंभ है वो बचा हुआ है, उससे भी इसको मल्टीप्लाई कराएंगे। तो देखिएगा माइनस का वन और ये माइनस का वन इंटू वन, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसको प्लस बीच में लगाएंगे, जीरो इंटू सेवन, इस जीरो का इस सेवन से होगा, इस थ्री का माइनस का वन से होगा, प्लस थ्री इंटू माइनस का वन, अब इस फाइव का इस टू से होगा, प्लस फाइव इंटू टू। तो इसका जो पूरा गुणा था वो हमने कर लिया है फाइनली। अब क्या करना है हमें, अब इसको हमें सॉल्व कर लेना है, ए बी। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, इसका इसमें गुणा कराएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा और ये ये माइनस का सिक्स हो जाएगा और ये प्लस का सिक्स, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। यहाँ पर क्या होगा, तीन पचे पंद्रह होता है और चार दुनाई आठ होता है, तो पंद्रह आठ आपका कितना होगा, तेईस हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, ट्वेंटी थ्री, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए हमने डायरेक्ट सॉल्व किया है, आप कॉपी और पेन लेकर बैठिए, आराम से सॉल्व कीजिए। जब इस टू का इससे गुणा कराएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये टू आ जाएगा। जब इसका सेवन का थ्री से गुणा कराएंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी वन आएगा, ट्वेंटी वन, और ये टू कितना होगा, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। और जब इस फोर का टू से गुणा कराएंगे तो क्या, क्या आएगा, एट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितना था, ट्वेंटी थ्री और एट जब जोड़ेंगे तो कितना आएगा, जब इसको जोड़ेंगे तो आएगा थर्टी वन। थर्टी वन में जब ये माइनस का वन यहाँ से जाएगा तो कितना आपका बचेगा, ये थर्टी बच जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसी तरह इसको भी सॉल्व कर लेंगे, इसी तरह इसको भी सॉल्व कर लेंगे। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा ये थर्टी वन आ जाएगा। और जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आने वाला है, इसका जब सेवन का जीरो पे गुणा कराएंगे तो ये, ये तो पूरा टर्म आपका जीरो हो गया इधर वाला। जब इस माइनस माइनस वन का थ्री से गुणा कराएंगे तो क्या होगा, माइनस का थ्री हो जाएगा, और ये भी माइनस का वन है यहाँ पर, तो आपस में जुड़ जाएंगे तो माइनस का फोर हो जाएगा, और ये पाँच का गुणा दो में कराएंगे तो ये हो जाएगा दस आपका। तो जब यहाँ पे दस हो जाएगा तो आपका इसमें जब घटाएंगे माइनस का चार तो कितना आपका बचेगा, प्लस का छः बचेगा। तो ये आपका था आव्यूह का गुणन। तो फाइनली आपको फ्रेंड्स इतना आपको समझ में आया होगा। तो इसी तरह जो आपका आव्यूह का जो भाग होता है उसे देख लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा इजी है, उसमें कुछ नहीं है। तो उससे पहले भाग से पहले एक क्वेश्चन मैं आपको बताना चाहता हूँ, उसे आप देखिए। जो मैं क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ ये एग्जाम पर कई बार पूछा भी जा चुका है दो नंबर पर, तो I hope आपके भी एग्जाम पर पूछे जाने के इसके चांसेस बन रहे हैं। तो यार देख लेते हैं, इजी सा सवाल है, बहुत छोटा सा सवाल है यार, ठीक है। Three x five y four z two a, नेक्स्ट आपको जो दिया गया हुआ है फोर टू फाइव सेवन, तो आपको इसमें करना क्या है, आपसे बोल देगा x comma y comma z comma a का मान ज्ञात करें, आपसे बोलेगा का मान ज्ञात करें। तो इस क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए हमने आपको बताया था आपको जो तुलना भी आप कराएंगे या फिर जोड़ना है घटाना कुछ भी आप करना तो आपको टर्म वाइज करना है। इस अवयव का इस अवयव के साथ ही होगा, इस अवयव का इस अवयव के साथ होगा, इस अवयव को इस अवयव के साथ, इस अवयव का इस अवयव के साथ। अगर आप इस बात को याद रखें रखेंगे तो आसानी से गुणा घटाना जोड़ जो भी है सब बहुत अच्छे से कर लेंगे। तो इसकी फटाफट से जो तुलना कर लेंगे, इस थ्री की इस फोर के साथ तुलना होगी, तो ये थ्री एक्स बराबर फोर, तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आने वाली है, x बराबर फोर बाई थ्री। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए x की वैल्यू आ चुकी। अब इस फाइव की जो है इससे कराएंगे, फाइव वाई बराबर ये टू हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या आने वाली है, y बराबर टू बाई फाइव। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद इसको देख लेते हैं, इस वाले टर्म की इस वाले के साथ तुलना होगी, तो फोर जेड बराबर फाइव हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, जेड बराबर फाइव बाई फोर हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, अब इसी तरह आपका जो ये टू ए लिखा हुआ है, ये ए है फ्रेंड्स, इसे बीस मत समझिएगा ट्वेंटी, तो ये ए है, जब इसकी तुलना इससे कराएंगे तो कितना आने वाला है, टू ए बराबर सेवन, तो ए बराबर आपका क्या आएगा, ये इधर इंटू में इधर बटे में जाएगा, तो सेवन बाई टू। तो ऐसा क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम पर दो नंबर पर पूछता है, और जो कि कुछ भी नहीं है यार क्वेश्चन में, आपने देखा होगा कितना इजी क्वेश्चन है। तो यार ऐसे ही क्वेश्चन ना बहुत आते हैं, कुछ स्टूडेंट बोलते हैं इतनी टफ है मैथ, यार मैं बोलता हूँ बिल्कुल ईजी है, और बैक लेकर बैठ जाते हैं। तो यार अगर आप डेली क्लासेस लेंगे ना मेरी, तो मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ किसी बंदे की बैक नहीं आने वाली है।